ও পাগল হয়ে যাবে মানে ক্যালকুলাস লিখছে না। এত আওয়াজ হয়।
यातायात विभाग द्वारा अलग अलग FM चैनलों के सहयोग से शुरू की गई रियल टाइम ट्रैफिक अपडेट प्रणाली को राजधानी के लोगों द्वारा काफ़ी सराहना मिल रही है। रियल टाइम अपडेट शुक्रवार से शुरू हुआ, जिसमें FM के ज़रिए अब लोग सड़कों पर ट्रैफिक जाम के बारे में लगातार अपडेट मिलता रहेगा। जोहार, मैं अंकिता उरांव और आप देख रहे हैं Loktantra19। जैसे जैसे रांची में डेवलपमेंट का काम हो रहा है, वैसे वैसे आए दिन रांची में लोग ट्रैफिक जाम से बुरी तरह प्रभावित हो रहे हैं। अभी कई जगहों पर लगातार फ्लाईओवर का काम चल रहा है, जिसमें बड़ी-बड़ी मशीनों का इस्तेमाल भी हो रहा है। इस वजह से लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ का हाल इतना ख़राब है कि कभी-कभी ट्रैफिक लाइट ख़राब हो जाती है, तो कहीं पर trafficpolice ना होने से जाम में फंसे रहते हैं। राजधानी के दो लाख दस हज़ार घरों तक पानी पहुंचाने के लिए जुडको की ओर से पूरे शहर में सड़कों की खुदाई कर पाइपलाइन बिछाई जा रही है, जिस वजह से सड़क पर बड़े-बड़े गड्ढे होने के वजह से आने जाने वाले वाहनों को बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जाम की वजह से लोगों की ट्रेन और फ्लाइट तक मिस हो जाती हैं। आप लोगों को यह तो पता ही होगा कि राजधानी रांची में कुछ ऐसी जगहें हैं जहां लोग घंटों ट्रैफिक में फंसे रहते हैं, जैसे Ratu road, Kantatoli, main road, Kokar Chowk, Booti Mod, Harmu road. लेकिन अब इस जाम से निजात पाने के लिए trafficpolice ने आप लोगों के लिए ट्रैफिक अलर्ट सिस्टम लागू कर दिया है। अब FM रेडियो के जरिए आप लोगों को ट्रैफिक जाम के बारे में लगातार अपडेट मिलता रहेगा। आपको बता दें कि ट्रैफिक एसपी मनोज रतन ने बताया कि कई नागरिकों ने फोन किया और इस नई प्रणाली की सराहना भी की। इस सिस्टम के साथ ही साथ धरना प्रदर्शन, वीआईपी पलों, विशेष व्यवस्थाओं, रैली आदि की जानकारी भी FM पर दी जाएगी और यह भी बताया जाएगा कि फ़िलहाल इस मार्ग का उपयोग ना करें, ताकि वाहन चालक अपने अनुसार अपने आने जाने की योजना बना सके। इससे आम लोगों को काफ़ी लाभ होगा, उनके समय की बचत तो होगी ही, साथ ही साथ उन्हें ट्रैफिक जाम से भी उन्हें राहत मिलेगी। इस खबर की समाप्ति के साथ साथ हम आपको याद दिला दें कि ट्रैफिक नियमों का पालन पूरी ईमानदारी के साथ करें और सुरक्षित रहें। ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे चैनल Loktantra19 को लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब ज़रूर करें। जोहार।